नमस्कार, Chandra Classes Prayagraj में आप सबका स्वागत है। मैं आई के त्रिपाठी और Chandra Classes Prayagraj ने TGT, PGT, LT और जीआईसी के लिए सामाजिक विज्ञान और अन्य सभी विषयों में बैच प्रारंभ कर दिया है। ये बैच हमारा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह का है। तो सामाजिक विज्ञान विषय में जैसे कि आप देख रहे हैं, जो चार विषय होते हैं, चार विषय की हमारी फैकल्टी क्या-क्या है आप देख रहे हैं। राजनीति विज्ञान मैं आई के त्रिपाठी पढ़ाता हूँ, इतिहास शिल्पी मैम, भूगोल एस एन सर और अर्थशास्त्र आकांक्षा मैम पढ़ाती हैं। तो आप अगर हमारे बैच के संदर्भ में कोई भी जानकारी चाहते हैं तो हमारे हेल्पलाइन नंबर पर आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं और इसमें एडमिशन लेके आप अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकते हैं। तो इसी संदर्भ में आज राजनीति विज्ञान में हमें प्लेटो पर अध्ययन करना है और प्लेटो जो टॉपिक है वो आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इससे बहुत प्रश्न आते हैं आपको, इसीलिए प्लेटो का अध्ययन हम एक से अधिक क्लासेस में करेंगे और इसीलिए इसको हम प्लेटो भाग एक, आज की क्लास को हम जो नाम दे रहे हैं वो है प्लेटो भाग एक। प्लेटो भाग एक नाम दे रहे हैं और इसमें प्लेटो भाग एक में हम प्लेटो का जीवन परिचय और उसके प्रमुख ग्रंथों पर चर्चा करेंगे। फिर अगली क्लास में हम उसके विभिन्न सिद्धांतों पर चर्चा करते रहेंगे। तो इस तरह की हमारी क्लासेस आपको लगातार मिलती रहेगी। तो आइए शुरुआत कर लें प्लेटो भाग एक में प्लेटो का जीवन परिचय। तो जब हम प्लेटो शब्द सुनते हैं तो हमारे दिमाग में एक बात आती है कि प्लेटो नाम का एक बहुत बड़ा राजनीतिक दर्शन का विद्वान था जिसका शिष्य अरस्तु था। तो ये जैसे ही हम इस पे विचार करते हैं तो ये जो बात आती है कि प्लेटो नाम का राजनीतिक दर्शन का बहुत बड़ा विद्वान था। क्या था? राजनीतिक दर्शन। राजनीतिक दर्शन। वास्तव में प्लेटो को राजनीति शास्त्र का पिता नहीं है, ये राजनीतिक दर्शन का पिता है प्लेटो। क्यों राजनीतिक दर्शन का पिता कहा जाता है इसको? क्योंकि इसने दर्शन के माध्यम से राजनीतिक समस्याओं को हल करने का प्रयास किया, इसीलिए प्लेटो को राजनीतिक दर्शन का जनक कहा जाता है, जबकि अरस्तु को राजनीति शास्त्र का जनक कहा जाता है। और प्लेटो का अर्थ क्या होता है? प्लेटो का अर्थ है चौड़े कंधे वाला, चौड़े कंधे वाला। प्लेटो का अर्थ होता है चौड़े कंधे वाला। वास्तव में क्या था कि इनका वास्तविक नाम जो था वो था एरिस्टोक्लीज। प्लेटो का वास्तविक नाम था एरिस्टोक्लीज।
प्लेटो का वास्तविक नाम था एरिस्टोक्लीज। एरिस्टोक्लीज। और ये इनके गुरु कौन थे? इनके गुरु थे सुकरात। सुकरात ने इनको प्लेटो नाम दिया। प्लेटो नाम क्यों दिया? क्योंकि इनके कंधे चौड़े थे, लंबे चौड़े डील डोल के थे और इनके कंधे चौड़े थे, इसीलिए इनके गुरु सुकरात ने इन्हें प्लेटो नाम दिया। तो ये नाम किसने दिया था? एरिस्टोक्लीज को, उनके गुरु ने। गुरु ने ये नाम दिया। क्यों दिया? क्योंकि इनके एरिस्टोक्लीज के कंधे बहुत चौड़े थे, इसीलिए उन्होंने इसको प्लेटो नाम दिया और ये बाद में प्लेटो के नाम से ही विश्व में जाने गए। अब आगे देखते हैं इनका जन्म कहाँ पे हुआ। प्लेटो का जन्म 427 ईसा पूर्व में, प्लेटो का जन्म 427 ईसा पूर्व में कहाँ पे हुआ था? एथेंस में हुआ था। एथेंस में हुआ। प्लेटो का जन्म 427 ईसा पूर्व में एथेंस में हुआ था और इनकी मृत्यु 80 वर्ष की अवस्था में तीन ईसा पूर्व में हुई थी। 80 वर्ष की अवस्था में। इस तरह से क्या देख रहे हैं हम, प्लेटो का जन्म 427 ईसा पूर्व में एथेंस में हुआ और इनकी मृत्यु 427 ईसा पूर्व में एथेंस में ही हुई थी। इन्होंने अपना एक विद्यालय बनाया था, एकेडमी। एकेडमी में ये रहते थे, अध्ययन करते थे, अध्यापन करते थे और ग्रंथ लिखते थे और वहीं एकेडमी में रहते हुए इन्होंने अपना शेष जीवन गुजारा था और वहीं पर इनकी मृत्यु हो गई। तो <clears throat> इनकी मृत्यु 80 वर्ष की अवस्था में तीन सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में हुई थी। इनके पिता का नाम था एरिस्टोन और इनकी माता का नाम था पेरिक्टोन। इनके पिता कौन थे? पिता का नाम था इनके एरिस्टोन और माता थी पेरिक्टोन। इनके पिता का नाम था एरिस्टोन, एरिस्टोन और इनकी माता का नाम था पेरिक्टोन। माता का नाम था पेरिक्टोन, पेरिक्टोन, ठीक। और <clears throat> एरिस्टान जो थे ये वास्तव में एरिस्टान थे, ये कार्डस के वंश के थे, कार्डस के वंश के थे।
एरिस्टोन जो थे ये कार्डस के वंश के थे। और कार्डस कौन था? कार्डस एथेंस का अंतिम राजा था। कार्डस कौन था? ये एथेंस का अंतिम राजा था। एथेंस का अंतिम राजा कार्डस था, एथेंस का अंतिम राजा। और इस कार्डस के वंश के थे एरिस्टोन, प्लेटो के पिता। प्लेटो के पिता जो थे एरिस्टोन, ये कार्डस के वंश के थे और कार्डस एथेंस का अंतिम राजा था। इसका मतलब क्या हुआ कि प्लेटो में पितृवंश की तरफ से, पितृपक्ष की तरफ से राजा या शासक के गुण थे, अर्थात ये पितृपक्ष की तरफ से राजवंश से था। और इनकी माता जो थी ये सोलन के वंश की थी। पेरिक्ट्रॉन जो इनकी माता का थी ये सोलन के वंश की थी। और सोलन कौन था? यूनान का बहुत बड़ा राजनीति वेत्ता था सोलन, यूनान का बहुत बड़ा राजनीतिवेत्ता था और इसे कहा जाता है कि विश्व का पहला संविधान इस, इसने ही लिखा था। तो इस तरह से प्लेटो मातृपक्ष से राजनीति के बहुत बड़े विद्वान व्यक्ति से संबंधित था और पितृपक्ष से राजा के परिवार से संबंधित था। और इसके गुरु कौन थे? सुकरात। इसके गुरु थे सुकरात। और हमने अपने पिछले वीडियो में आपको सुकरात के बारे में बताया है, प्लेटो पूर्व यूनानी चिंतन हमारा वीडियो पड़ा हुआ है हमारे चैनल पे, आप उसको देख सकते हैं। प्लेटो पूर्व यूनानी चिंतन में हमने सभी सोफिस्ट विचारकों का अध्ययन किया है और सुकरात पर भी चर्चा की है। सुकरात के बारे में भी हमने आपको उस पर विस्तार से बताया है। तो प्लेटो के गुरु जो थे सुकरात, इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म हुआ था चार सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में और तीन सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में इन्हें मृत्युदंड दिया गया था। तीन सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हुई थी। और कैसे हुई थी? इन्हें मृत्युदंड दिया गया था, इन्हें विषपान करने के लिए बाध्य कर दिया गया था। और प्लेटो अपने गुरु सुकरात के साथ में कुल आठ वर्ष तक रहा था। कुल आठ वर्ष तक प्लेटो रहा अपने गुरु सुकरात के साथ और वो अपने गुरु सुकरात को बहुत प्रेम करता था। लेकिन जब तीन सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में सुकरात को मृत्युदंड दे दिया गया तो उस समय प्लेटो ने शासक बनने का विचार त्याग दिया और फिर वह आदर्श राज्य की स्थापना करने की बातें सोचने लगा और उसके जीवन का लक्ष्य आदर्श राज्य की स्थापना करना हो गया। इसके लिए उसने क्या किया, विश्व के कई देशों में भ्रमण किया। सुकरात की मृत्यु के बाद प्लेटो का शासक बनने का जो सपना था, विचार था, वो समाप्त हो गया, वो विचार टूट गया और उसने विश्व के कई देशों का भ्रमण किया। जैसे यूनान में वो जगह जगह पे गया, जितने नगर राज्य थे वहां गया, मिस्र गया, इटली गया और ऐसी मान्यता है कि भारत भी आया था, भारत भी आया था। लेकिन इस बात को ध्यान रखिएगा, इस भारत के आया था इस बात के 100% प्रमाण नहीं मिलते हैं, लेकिन प्लेटो ने जिस तरह की वर्ग व्यवस्था का उल्लेख किया है उससे ये बात स्पष्ट होती है कि वो भारत भी आया था। तो विश्व के कई देशों का इसने भ्रमण किया। कई देशों का भ्रमण करने के बाद में फिर ये वापस एथेंस पहुंचा और एथेंस में इसने 388 ईसा पूर्व में एक विद्यालय की स्थापना की और उस विद्यालय का नाम था एकेडमी। एकेडमी की स्थापना इसने की। एकेडमी कहाँ स्थापना की इसने? एथेंस में। और कब की? 388 ईसा पूर्व में। ईसा पूर्व में इसने एकेडमी की जो स्थापना की वो कहाँ की? एथेंस में। और कब की? 388 ईसा पूर्व में। और इसी एकेडमी को यूरोप का पहला विश्वविद्यालय माना जाता है। इसे क्या कहा जाता है? यूरोप का पहला विश्वविद्यालय, पहला विश्वविद्यालय। आपसे कभी पूछा जा सकता है यूरोप का पहला विश्वविद्यालय होने का गौरव किसे प्राप्त है? एकेडमी को, जिसकी स्थापना की थी प्लेटो ने। और कब की थी? 388 ईसा पूर्व में एथेंस में की थी। या और यही एकेडमी में उसने क्या किया? जीवन भर अध्ययन अध्यापन का कार्य किया। बहुत से ग्रंथ लिखे, बहुत से विद्यार्थियों को उसने यहाँ पे मार्गदर्शन दिया, उनको शिक्षित किया। वह कहता था कि जिस व्यक्ति को ज्यामिति का ज्ञान ना हो ये वो एकेडमी में प्रवेश ना करे। एकेडमी के द्वार पर लिखा दिया था उसने, क्या लिखा लिखाया था? जिसे जिसे ज्यामिति का ज्ञान ना हो, ज्यामिति का ज्ञान ना हो वह एकेडमी में प्रवेश ना करे, वह एकेडमी में प्रवेश ना करे, में प्रवेश ना करे। ये उसने लिखा दिया था, इसके गेट पे लिखा दिया था कि जिसे ज्यामिति का ज्ञान ना हो वो एकेडमी में प्रवेश ही ना करे। ऐसा वो क्यों कहता है, ऐसा क्यों लिखाया? क्योंकि प्लेटो गणित के अध्ययन को बहुत महत्व देता था। वो कहता था गणित ऐसा विषय है जो मानव आत्मा को प्रकाशित करती है। कौन कहता था? प्लेटो। क्या कहता था? गणित ऐसा विषय है, ऐसा विषय है जो मानव आत्मा को प्रकाशित करती है, जो मानव आत्मा को प्रकाशित करती है। गणित ऐसा विषय है जो मानव आत्मा को प्रकाशित कर देता है, प्रकाशित करता है। ये कथन किसका है? प्लेटो का। प्लेटो कहता था कि गणित का अध्ययन सबको करना चाहिए क्योंकि गणित ऐसा विषय है जो मानव आत्मा को प्रकाशित करता है। वो कहता है, उसने इसी कारण एकेडमी के गेट पर, एकेडमी के द्वार पर लिखा दिया कि जिससे ज्यामिति का ज्ञान ना हो वो संस्था में, वो एकेडमी में प्रवेश ही ना करे। इसके अलावा वो कहता था कि गणित वास्तव में एक मानसिक व्यायाम है। वो कहता था गणित एक मानसिक व्यायाम है और ऐसा विषय है जो मानव आत्मा को प्रकाशित करता है। अब आगे आते हैं। अब क्या है कि प्लेटो जो है वो अपने गुरु से बहुत ही प्रेम करता है और उस पर उसके गुरु का प्रभाव बहुत अधिक है। इसी कारण प्लेटो का जो चिंतन है, जो अध्ययन है, पूरा अध्ययन उसका आदर्शवादी अध्ययन है। वह सुकरात के चिंतन से, उसके ज्ञान से इतना प्रभावित था कि उसका जो चिंतन है उस पर सुकरात का बहुत अधिक प्रभाव पड़ा और उसका पूरा का पूरा जो चिंतन है वो आदर्शवादी चिंतन है। इसीलिए मैक्सी ने क्या कहा, मैक्सी कहता है कि प्लेटो में सुकरात पुनः जीवित हो गया। मैक्सी कहता है प्लेटो में सुकरात पुनः जीवित हो गया क्योंकि सुकरात का जितना अध्ययन था, जिस तरह का उसका चिंतन था, जो दर्शन था, उसी को प्लेटो आगे बढ़ा रहा है। तो मैक्सी ने क्या कहा, प्लेटो में, प्लेटो में सुकरात पुनः जीवित हो गया। प्लेटो में सुकरात पुनः जीवित हो गया, पुनः जीवित हो गया। प्लेटो में सुकरात पुनः जीवित हो गया। और बर्नेट ने क्या कहा, बर्नेट ने कहा कि वास्तव में प्लेटो का अपना कोई चिंतन नहीं है, प्लेटो का अपना कोई दर्शन नहीं है, उसने सुकरात के चिंतन को ही आगे बढ़ाया। और ये बर्नेट कौन है? वही है बर्नेट जिन्होंने प्लेटो के सभी ग्रंथों को अंग्रेजी में अनुवादित किया और एक पुस्तक के रूप में ऑक्सफोर्ड से प्रकाशित कराया था। वही बर्नेट हैं ये। इन्होंने क्या कहा कि प्लेटो का अपना कोई चिंतन नहीं है, उसका अपना कोई दर्शन नहीं है, उसने केवल सुकरात के चिंतन को ही आगे बढ़ाया है। बर्नेट ने क्या कहा, प्लेटो का, प्लेटो का अपना कोई चिंतन नहीं है, कोई चिंतन नहीं है। उसने सुकरात के चिंतन को ही आगे बढ़ाया है, उसने सुकरात के चिंतन को ही आगे बढ़ाया है, को ही आगे बढ़ाया है। और बार्कर ने क्या लिखा? बार्कर ने प्लेटो के पुस्तक रिपब्लिक के संदर्भ में प्लेटो के विचारों की समीक्षा की और क्या कहा उसने? बार्कर ने कहा कि प्लेटो का जो ग्रंथ है रिपब्लिक, वह सुकरात के चिंतन से प्रारंभ होता है और प्लेटो के निष्कर्षों पर समाप्त होता है। ये कहा था बार्कर ने। क्या कहा? प्लेटो का ग्रंथ, प्लेटो के ग्रंथ रिपब्लिक की शुरुआत सुकरात के चिंतन या सुकरात के तर्कों से प्रारंभ होती है। सुकरात के तर्कों से या उसके चिंतन से, तर्कों से प्रारंभ होती है, प्रारंभ होती है तथा प्लेटो के निष्कर्षों से समाप्त होती है, प्लेटो के निष्कर्षों से समाप्त होती है, समाप्त होती है। ये किसने कहा? बार्कर ने कहा। प्लेटो के <clears throat> पूरे अध्ययन की समीक्षा करते हुए उसने कहा, वास्तव में प्लेटो का ग्रंथ रिपब्लिक जो है उसके, उसमें उसने आदर्श राज्य, न्याय सिद्धांत, शिक्षा योजना, इन सारी चीजों को दिया है। तो इसके बारे में बार्कर ने क्या लिखा कि प्लेटो के ग्रंथ रिपब्लिक की शुरुआत सुकरात के तर्कों से प्रारंभ होती है या उसके चिंतन से प्रारंभ होती है, दोनों बातें कुछ भी आए तो उनसे प्रारंभ होती है और प्लेटो के निष्कर्ष पर समाप्त होती है। तो इस तरह से प्लेटो का जो पूरा अध्ययन है वो अध्ययन वास्तव में सुकरात के दर्शन को ही आगे बढ़ा रहा है, इसलिए बहुत से विद्वानों ने उसके बारे में इस तरह की बातें कही और ये आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बेहद उपयोगी होते हैं। परीक्षा में आपको इस पर कई बार प्रश्न पूछ लेते हैं, कथन दे दिए जाते हैं और पूछा जाता है कि ये किसने कहा है। अब आगे आइए, तो इस तरह से प्लेटो ने अपने संस्थान एकेडमी में क्या किया, उसने अध्ययन कार्य किया, अध्यापन कार्य किया और बहुत से ग्रंथों की रचना की। और उसकी जो अध्ययन पद्धति थी वो निगमनात्मक अध्ययन पद्धति थी। वास्तव में वो आदर्शवादी चिंतक था, काल्पनिक चिंतक चिंतक था और वह उसकी पूरी अध्ययन पद्धति जो थी वो निगमनात्मक थी। और इसी कारण उसको राजनीति शास्त्र का पिता नहीं कहा जाता, क्योंकि उसका जो अध्ययन था वो वैज्ञानिक नहीं था, एक कारण। दूसरा कारण ये था कि उसको राजनीतिक दर्शन का पिता इसीलिए कहा जाता है क्योंकि उसने दर्शन के माध्यम से राजनीति की समस्याओं को हल किया। और राजनीति शास्त्र का पिता इसलिए नहीं कहा जाता क्योंकि उसने राजनीति शास्त्र को एथिक्स के साथ या एथिक्स के अधीन पढ़ा, उसी के अधीन उसको उसमें शामिल करते हुए उसका अध्ययन किया और उसने वैज्ञानिक अध्ययन नहीं किया था। लेकिन अपने संस्थान एकेडमी में उसने बहुत से विद्यार्थियों को पढ़ाया, जिसमें से एक विद्यार्थी उसका बहुत ही प्रिय शिष्य था अरस्तु, जो कि राजनीति शास्त्र का जनक है। तो इस संस्थान में रहते हुए उसने क्या किया, कुल 36 ग्रंथों की रचना की। कुल 36 ग्रंथों की रचना की थी प्लेटो ने, कुल 36 ग्रंथों की रचना की। और इन 36 ग्रंथों में से इनमें से 28 ग्रंथ प्रामाणिक हैं। 28 ग्रंथ प्रामाणिक हैं, अर्थात पूरी तरह से स्पष्ट है कि ये ग्रंथ प्लेटो ने लिखे हैं। बाकी की प्रामाणिकता कुछ संदिग्ध है। तो आपसे कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा जाएगा कि उसने कितने ग्रंथों की रचना की, तो इसका आंसर होगा 36 ग्रंथों की रचना की है। जब आपसे कभी ये पूछा जाए कि कितने ग्रंथ प्रामाणिक हैं, तब 28 आप लगाएँगे, अन्यथा उसकी रचना तो वास्तव में 36 ग्रंथों की है। और इन्हीं सब ग्रंथों को बर्नेट ने बर्नेट ने क्या किया कि उसके सारे ग्रंथों का अंग्रेजी में अनुवाद किया और अंग्रेजी में अनुवाद करने के बाद दो हज़ार छह सौ बासठ पृष्ठों की पुस्तक के रूप में प्रकाशित कराया। बर्नेट ने क्या किया, बर्नेट ने बर्नेट ने बर्नेट ने प्लेटो के बर्नेट ने प्लेटो के सभी ग्रंथों सभी ग्रंथों का अंग्रेजी में अनुवाद कराया। अंग्रेजी में अनुवाद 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 किया।
इस, इसे अंग्रेजी में अनुवाद करने की क्यों जरूरत पड़ी? क्योंकि प्लेटो के ग्रंथ अंग्रेजी में तो थे नहीं, प्लेटो को अंग्रेजी नहीं आती थी, वो तो उसने सारे ग्रंथ अपने ग्रीक भाषा में लिखे और उसके जो ग्रंथ थे वो हस्तलिखित थे, हाथ से लिखे गए थे। तो उसके सारे ग्रंथ ग्रीक भाषा में हैं, उनका लाभ कैसे लिया जाए, इसलिए उनको अंग्रेजी में ट्रांसलेट करना जरूरी था। तो बर्नेट ने उसके सभी ग्रंथों का अंग्रेजी में अनुवाद कराया और फिर क्या किया, दो हज़ार छह सौ बासठ पृष्ठों, दो हज़ार छह सौ बासठ पृष्ठों की पुस्तक के रूप में, की पुस्तक के रूप में ऑक्सफोर्ड से प्रकाशित कराया। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से उसने इसका प्रकाशन कराया, ऑक्सफोर्ड से प्रकाशित कराया, ऑक्सफोर्ड से प्रकाशित कराया, ऑक्सफोर्ड से प्रकाशित कराया। ठीक, इस तरह से <clears throat> क्या हुआ कि उसके जो ग्रंथ थे उन सबका अंग्रेजी में अनुवाद करा के ऑक्सफोर्ड से <clears throat> प्रकाशित करा दिया बर्नेट ने। अब क्या है कि उसके जो ग्रंथ हैं उनमें से प्रमुख ग्रंथों को हमें जान लेना है और इन पर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले उसका ग्रंथ कौन सा है? सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ रिपब्लिक, रिपब्लिक, रिपब्लिक। ये इसने कब लिखा? तीन सौ छियासी ईसा पूर्व में लिखा था, तीन सौ छियासी ईसा पूर्व में लिखा था। इस रिपब्लिक के बारे में <clears throat> Barker ने क्या कहा? उसने कहा कि रिपब्लिक ग्रंथ जो है वो वास्तव में मानव के संपूर्ण दर्शन का आधार है। बार्कर ने इसके बारे में क्या लिखा था कि बार्कर लिखता है कि रिपब्लिक ग्रंथ जो है वो मानव जीवन के संपूर्ण दर्शन का आधार है। मानव के, मानव जीवन के संपूर्ण दर्शन का आधार है। मानव जीवन के संपूर्ण दर्शन, संपूर्ण दर्शन का आधार है। बार्कर ने क्या कहा? रिपब्लिक ग्रंथ जो है मानव के संपूर्ण जीवन दर्शन का आधार है, ये बार्कर ने कहा था। यहाँ पर, यहाँ इसको लिख लेना चाहिए। बार्कर ने क्या कहा? रिपब्लिक, रिपब्लिक इसको हम यहाँ बहुत छोटे में लिख दे रहे हैं क्योंकि उस समय नहीं लिखे, जगह यहाँ पे कम दिख रही है। रिपब्लिक मानव जीवन के संपूर्ण दर्शन का आधार है, ये कहा बार्कर ने। और रिपब्लिक ऐसा ग्रंथ है जिसमें प्लेटो ने अपना न्याय सिद्धांत बहुत विस्तार से दिया है, इसीलिए रिपब्लिक का दूसरा नाम क्या पड़ गया है? Concerning justice, concerning justice, कंसर्निंग जस्टिस क्या पढ़ा है? कंसर्निंग जस्टिस, कंसर्निंग जस्टिस या न्याय मीमांसा, या न्याय मीमांसा या न्याय के लिए, या न्याय के लिए, या न्याय के लिए। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है इस पे <clears throat> कि रिपब्लिक का दूसरा नाम क्या है? कंसर्निंग जस्टिस या न्याय मीमांसा या न्याय के लिए। ऐसा नाम क्यों पड़ा? क्योंकि इसने अपने इस ग्रंथ में न्याय सिद्धांत का बहुत ही विस्तार से वर्णन किया है और इसमें इसने इसी ग्रंथ रिपब्लिक में इसने शिक्षा सिद्धांत का भी बहुत विस्तार से वर्णन किया है। शिक्षा योजना जो इसकी है उसका बहुत बृहद शिक्षा योजना है प्लेटो की। आगे की क्लास में हम आपको इसको पढ़ाएँगे और इस पे आपको एग्जाम में क्वेश्चन आते ही हैं, हमेशा क्वेश्चन आते हैं और उसको हम बहुत ही आपको विस्तार से पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए समझाएँगे। और हम अपनी ऑफलाइन ऑनलाइन क्लासेस में इन सारी चीज़ों को बहुत ही विस्तार से पढ़ाते हैं। उसके अतिरिक्त हर टॉपिक को पढ़ाते हुए हर लेक्चर में आपको क्लास में भी ढेर सारे क्वेश्चन बनवाते हैं, क्योंकि जो चीज़ें हम पढ़ा रहे हैं इस पर क्वेश्चन किस तरह का बनेगा इसकी नियमित प्रैक्टिस क्लास में कराई जाती है और फिर समय-समय पर आपको उसके टेस्ट लगातार नियमित रूप से आपके टेस्ट कराए जाएँगे। तो हमारा जो पूरी प्लानिंग है आपकी परीक्षा की तैयारी के लिए, जो हमने पूरा प्लान किया है आपकी सफलता को सुनिश्चित करने के लिए जो प्लान किया है उसमें क्या-क्या शामिल है? क्लास में लेक्चर प्लस क्लास में डेली आपको बहुत से प्रश्नों की प्रैक्टिस कराना, नए-नए जो प्रश्न बन सकते हैं उनको बताना, कैसे बन सकते हैं, उनका उत्तर क्या होगा, कथन कारण के प्रश्न जो कि आप लोग के लिए शुरू में जब आप पढ़ाई शुरू करते हैं, बैच ज्वाइन करते हैं, उस समय कथन कारण के प्रश्न बहुत कठिन लगते हैं, लेकिन उनका नियमित रूप से अभ्यास कराना, और जब हम नियमित रूप से अभ्यास कराते हैं तो कथन कारण के प्रश्न आपको आसान लगने लगते हैं। इसके अलावा नियमित रूप से टेस्ट कराना, तो ये ऑफलाइन बैचेस के लिए। ऑनलाइन बैचेस के लिए क्या प्लानिंग हमारी है? आपको रिकॉर्डेड वीडियो देना, आपको प्रैक्टिस कराना, ये हमारी <laughs> ऑनलाइन बैच की प्लानिंग है। तो ये पूरी हमने एक रणनीति बना रखी है आपको सफल कराने की। TGT, PGT, LT, जीआईसी 2022 के जो परीक्षाएँ होने वाली हैं, जिनके विज्ञापन बहुत ही जल्दी आने वाले हैं, आपको इसकी जानकारी मिल गई होगी, उसके लिए हमने एक अच्छी रणनीति बना ली है। चंद्रा क्लासेस ने एक अच्छी रणनीति बना ली है और उसका लाभ आप लेने के लिए हमारे बैच को ज्वाइन करें और हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके आप उसका समय और <clears throat> उसके बारे में और विस्तार की से जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या बता रहे थे आपको कि प्लेटो ने अपने इस ग्रंथ रिपब्लिक में शिक्षा योजना का बहुत विस्तार से वर्णन किया है, इसीलिए रूसो ने इसके ग्रंथ रिपब्लिक को शिक्षा पर लिखा गया अब तक का सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ कहा है। आपको क्वेश्चन इसमें कैसे बनेंगे? <laughs> एक क्वेश्चन को हम मौखिक रूप से ही बता देते हैं अभी। जैसे एक क्वेश्चन बन जाएगा कथन, रूसो ने प्लेटो के ग्रंथ रिपब्लिक को शिक्षा पर लिखा गया अब तक का सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ बताया है, ये कथन। और कारण क्या बनेगा? रूस, प्लेटो ने अपने ग्रंथ रिपब्लिक में शिक्षा योजना का विस्तार से वर्णन किया है, या प्लेटो ने अपने ग्रंथ रिपब्लिक में एक विस्तृत शिक्षा योजना दी है। तो ये बात क्या आती है? कथन कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की व्याख्या कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि वास्तव में जो कारण है उस कथन का सही कारण है, वो उचित कारण है। अगर कारण है तो व्याख्या होगी और कारण नहीं है, परिणाम है तो व्याख्या नहीं। तो यहाँ पर स्थिति क्या है कि रूसो ने रिपब्लिक को शिक्षा पर लिखा गया सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ बताया। क्यों बताया? क्योंकि उसमें रिपब्लिक में प्लेटो ने शिक्षा योजना को बहुत ही विस्तार से दिया है। तो प्लेटो ने शिक्षा योजना को बहुत विस्तार से दिया इस ग्रंथ में, इसलिए रूसो ने क्या कहा? रूसो ने, रूसो कहता है रिपब्लिक, रूसो कहता है रिपब्लिक शिक्षा पर लिखा गया, शिक्षा पर लिखा गया अभी तक का, अभी तक का सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है। क्या कहा उसने? ये लिखा, शिक्षा पर लिखा गया अभी तक का सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है, सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है। ये किसने कहा था? रूसो ने कहा था। और क्यों कहा था? क्योंकि प्लेटो ने अपने ग्रंथ रिपब्लिक में शिक्षा योजना को बहुत ही विस्तार से दिया है। अब आते हैं उसके अगले ग्रंथ को देखते हैं। एक ग्रंथ उसने क्या लिखा? रिपब्लिक, तीन सौ छियासी ईसा पूर्व में। दूसरा उसका बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ कौन सा है? दूसरा महत्वपूर्ण ग्रंथ है उसका स्टेट्समैन। स्टेट्समैन। पहला ग्रंथ कौन था? पहला था रिपब्लिक, इसको अभी यहाँ लिखा रहने दें। पहला था रिपब्लिक, शॉर्ट में इसको यहाँ लिखा रहने दें। दूसरा कौन था? स्टेट्समैन। स्टेट्समैन। और स्टेट्समैन उसने कब लिखा था? तीन सौ सड़सठ ईसा पूर्व से तीन सौ इकसठ ईसा पूर्व के मध्य, तीन सौ इकसठ ईसा पूर्व के मध्य लिखा था, ठीक, इसके मध्य लिखा था। और ये कब लिखा था? तीन सौ छियासी ईसा पूर्व में।
और इसमें रिपब्लिक में जहां उसने आदर्श राज्य की बात की है, और आदर्श राज्य कैसा है, विधि विहीन राज्य है, अर्थात इसमें वो कानून के शासन की बात नहीं करता है, लेकिन स्टेट्समैन में वो कानून के शासन की बात करता है। और तीसरा ग्रंथ उसका जो एक और बहुत महत्वपूर्ण था वो कौन था, the laws. The laws या लॉज, the laws या केवल लॉज, लॉज। ये प्लेटो के जीवन का अंतिम ग्रंथ था, प्लेटो के जीवन का अंतिम ग्रंथ, प्लेटो के जीवन का अंतिम ग्रंथ, जीवन का अंतिम ग्रंथ, अंतिम ग्रंथ, अंतिम ग्रंथ था। वास्तव में उसकी मृत्यु के बाद में ये प्रकाशित हुआ, और इसमें, इसी ग्रंथ में उसने यथार्थवादी राज्य की बात की है। अर्थात रिपब्लिक में जहां वह आदर्श राज्य की बात करता है जो कि विधि विहीन है, और वहीं स्टेट्समैन में वो आकर क्या करता है, विधि के शासन की बात करने लगता है, और the laws में वो <clears throat> विधि के शासन पर आधारित, विधि पर आधारित शासन अर्थात यथार्थवादी राज्य की बात करता है। और उसके ये तीनों ग्रंथों को संक्षेप में क्या कहा जाता है, R S L, R S L. इनको संक्षेप में क्या कहा जाता है, आर एस एल। और ये तीनों के तीनों राजनीति पर लिखे गए ग्रंथ हैं। प्लेटो के ये तीनों ग्रंथ राजनीति पर लिखे गए ग्रंथ हैं, इनको संक्षेप में कहा जाता है आर एस एल। और जब वह स्टेट्समैन और लॉज लिख रहा था उस समय अरस्तु उसके पास अध्ययन करने के लिए आया था और उस दौरान अरस्तु उसके साथ में रहता था। इसके अलावा उसके और बहुत से ग्रंथ हैं, उनको भी हम संक्षेप में देख लें। एक ग्रंथ कौन सा है, प्रोटागोरस, प्रोटागोरस। और एक और ग्रंथ है जार्जियस, जार्जियस। और ये दोनों ग्रंथ जो हैं प्रोटागोरस और जार्जियस, ये सोफिस्ट विचारकों के नाम पर लिखे गए हैं। सोफिस्ट विचारकों के नाम पर, सोफिस्ट विचारकों के नाम पर लिखे गए हैं, के नाम पर लिखे गए हैं, नाम पर लिखे गए। दरअसल क्या था, प्रोटागोरस और जार्जियस दोनों के दोनों सोफिस्ट विचारक थे और <clears throat> प्लेटो ने इनके नाम पर ग्रंथ लिखे। तो आपसे कभी प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रोटागोरस और जार्जियस कौन है, ये सोफिस्ट विचारक भी हैं और इन पर <clears throat> प्लेटो ने अपने ग्रंथों के नाम भी लिखे हैं, अर्थात ये प्लेटो के ग्रंथ भी हैं। और इस, इसके बारे में हमने आपको जैसे अभी पहले बताया कि एक वीडियो हमने बना दिया है, हमारे चैनल पर पड़ा हुआ है प्लेटो पूरी यूनानी चिंतन में, तो उसमें हमने सोफिस्ट विचारकों पर विस्तार से चर्चा कर दी है। अगला इसका एक ग्रंथ और था, कौन था, एपोलॉजी। एक बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ था एपोलॉजी, ये वही ग्रंथ है जिस ग्रंथ में प्लेटो ने सुकरात पर जो अभियोग चलाया गया था उस अभियोग का वर्णन किया है। इसी ग्रंथ एपोलॉजी में क्या किया है? सुकरात पर सुकरात पर चलाए गए, सुकरात पर चलाए गए अभियोग का वर्णन किया गया। अभियोग का वर्णन, सुकरात पर अभियोग चलाया गया था और उसको मृत्युदंड दिया गया था। इस अभियोग का वर्णन प्लेटो ने अपने ग्रंथ एपोलॉजी में किया है। और एक और बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथ था फीडो। फीडो फीडो जो ग्रंथ था इसमें प्लेटो ने सुकरात के विज्ञानवाद का उल्लेख किया है। सुकरात के विज्ञानवाद का उल्लेख, सुकरात के विज्ञानवाद का उल्लेख, विज्ञानवाद का उल्लेख किया। अब इन ग्रंथों के अलावा और बहुत से ग्रंथ थे उसके, कुछ को हम देख लेते हैं, आपको एग्जाम में वो पूछे जा सकते हैं। आप उनके नाम जानते रहें और आपको उनके नाम जानने से ही बस काम हो जाएगा, क्योंकि उस पर सिर्फ ये पूछा जाएगा ये ग्रंथ किसका है। इसके अलावा उसके और ग्रंथ कौन से हैं, एक एक करके देख लें। इसमें <clears throat> उसका एक ग्रंथ है एंथाइडेमस, एंथाइडेमस। एक ग्रंथ है कार्मीड्स, कार्मीड्स। एक ग्रंथ है सोफिस्ट। एक ग्रंथ है लैचेस, लैचेस। एक ग्रंथ है क्रीटो। एक और ग्रंथ है मीनो। इन सबको आप एक दो बार जहां से पढ़ेंगे तो ये आपको याद रहते हैं, ध्यान बना रहता है। आपसे परीक्षा में सिर्फ ये पूछा जा सकता है इनके संदर्भ में कि इनमें से कौन-कौन से ग्रंथ प्लेटो ने लिखे हैं। तो अगर आपने इनको पढ़ा है, आपके दिमाग में है, ध्यान रहे, तो आप इस पे सही उत्तर लगा सकते हैं कि ये ग्रंथ किसने किसने लिखे हैं। तो इस तरह से ये प्लेटो के ये सारे ग्रंथ और थे। ठीक, तो इस तरह प्लेटो ने क्या किया कि अपने एकेडमी में उसने अध्ययन किया, अध्यापन किया और बहुत से ग्रंथ लिखे, और इन ग्रंथों की रचना करते हुए ही वह तीन सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में, तीन सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में उसने 80 वर्ष की अवस्था में देह त्याग दिया। तो ये वास्तव में क्या था? प्लेटो का सामान्य जीवन परिचय और उसके ग्रंथ थे। आज हमने इस पे चर्चा की और अगली क्लास में, अगले वीडियो में हम प्लेटो के विभिन्न सिद्धांतों को पढ़ेंगे। वास्तव में प्लेटो का जो लक्ष्य था वो आदर्श राज्य की स्थापना करना था और आदर्श राज्य की स्थापना करने के लिए उसने तीन प्रमुख सिद्धांत बनाए थे। कौन-कौन से थे? एक न्याय सिद्धांत, एक न्याय सिद्धांत, दूसरा शिक्षा योजना, दूसरा शिक्षा योजना और तीसरा संपत्ति और स्त्रियों का साम्यवाद, संपत्ति और स्त्रियों का साम्यवाद, स्त्रियों का साम्यवाद। तो इन सब पर हम एक एक करके एक एक क्लास में चर्चा करेंगे। तो अगली क्लास जो होगी उसमें हम प्लेटो का न्याय सिद्धांत पढ़ेंगे और फिर उसके बाद में शिक्षा योजना पढ़ेंगे और फिर अगले में संपत्ति और स्त्रियों का साम्यवाद पढ़ेंगे। तो ये इस तरह से हमारा जो ये बैच है वो इसी तरह से लगातार चलता रहेगा, आपको क्लासेस लगातार मिलती रहेंगी। और एक बार फिर हम आपसे कहेंगे कि चंद्रा क्लासेस ने आपकी TGT, PGT और LT की परीक्षाओं में आपको सफलता दिलाने के लिए एक अच्छी रणनीति बना ली है और आप उसका लाभ लें। और बहुत से ऐसे विद्यार्थी भी होंगे जो पिछली परीक्षा में एक दो नंबर से असफल हो गए होंगे, उनको सफलता दिलाने के लिए भी हमने एक विशेष योजना बनाई है, एक विशेष रणनीति बनाई है। हमारे डायरेक्टर ने ऐसे विद्यार्थियों के लिए विशेष छूट देने के का व्यवस्था कर रखी है। तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं या संस्था पे आके आपके लिए जो विशेष छूट का प्रावधान किया गया है उसका भी लाभ आप ले सकते हैं। धन्यवाद।